नमस्कार दोस्तों, motivational banker में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमें आपके लिए JAIIB, CAIIB और Pre Promotion का वन स्टॉप सॉल्यूशन। फ्रेंड्स, ये हमारा एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम आई है उस पर हमारा Capsule Video है। तो चलिए क्विकली समझते हैं Agri Infra Fund स्कीम क्या होती है। देखिए, सबसे पहले तो समझिए इसका इंप्लीमेंटेशन पीरियड क्या है। इसका इंप्लीमेंटेशन पीरियड जो गवर्नमेंट ने दिया है वह है 2021 से 2032-33 तक। इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1 लाख करोड़ रुपया फंड दे रही है, जिसमें 4000 करोड़ 2021 में दे दिया है, 16,000 करोड़ 21-22 में दिया है और 20,000 करोड़ पर ईयर 22-23 से 25-26 तक देगी। यानी कि ये टोटल 1 लाख करोड़ का एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड बनाया है। अब इस फंड के पीछे मकसद क्या है, क्यों गवर्नमेंट ने बनाया है ये? ताकि पोस्ट हार्वेस्टिंग मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारा जा सके। जब फसल हो जाती है, हार्वेस्टिंग हो जाती है, उसके बाद उसको प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर मिले, उसके लिए ये फंड बनाया गया है। ओके, पर्पज क्या है? पर्पज है कोल्ड स्टोरेज एस्टेब्लिश करना, वेयर हाउस बनाना, सिलोज यानी छोटे गोडाउन बनाना, पैकेजिंग यूनिट्स बनाना, ग्रेडिंग बना, ग्रेडिंग यूनिट्स बनाना, लॉजिस्टिक फैसिलिटी बनाना, प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर बनाना, राइपनिंग चेंबर्स बनाना, वैक्सिंग प्लांट्स बनाना, ताकि पोस्ट हार्वेस्टिंग जो मैनेजमेंट है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का वो बेटर हो सके। इसमें लोन किस तरह का मिलेगा? इसमें लोन मिलेगा टर्म लोन की फॉर्म में। मार्जिन कितना देना पड़ेगा? 2 करोड़ तक के लोन पे 10% मार्जिन और 2 करोड़ से ऊपर का अगर लोन है तो 25% मार्जिन। कितना लोन मिलेगा बैंक से? कोई मिनिमम नहीं है, कोई मैक्सिमम नहीं, कितना भी लोन इसमें लिया जा सकता है, नो मिनिमम नो मैक्सिमम। जहां तक सिक्योरिटी का सवाल है, बैंक की जो भी गाइडलाइन है उसके हिसाब से बैंक इसमें सिक्योरिटी मांग सकती है। ओके, अब समझते हैं रीपेमेंट पीरियड। देखिए, Agri Infra Fund में जो लोन मिलेगा उसका रीपेमेंट पीरियड है मैक्सिमम 10 इयर्स का, जिसमें 6 मंथ से 24 मंथ्स तक का रीपेमेंट हॉलीडे भी शामिल है, मॉरेटोरियम पीरियड भी शामिल है, है ना। तो अगर 24 महीने का मॉरेटोरियम मिलता है तो रीपेमेंट पीरियड हो गया 8 इयर्स का। ये टोटल 10 है जिसमें इंक्लूडिंग मॉरेटोरियम पीरियड है। इंटरेस्ट रेट कितना है? 2 करोड़ तक के लोन पे लेंडिंग का कैप लगाया गया है। जब एमओयू होगा उस टाइम में लेंडिंग रेट डिसाइड होगी कि 2 करोड़ तक के लोन पे कितना लोन लेना है। 2 करोड़ से ज्यादा का अगर लोन है तो बैंक अपनी गाइडलाइन के हिसाब से इस पे रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज कर सकती है। अब सवाल है इंटरेस्ट सबवेंशन का। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस पे 3% का इंटरेस्ट सबवेंशन दे रही है 2 करोड़ तक के लोन पे। अगर एग्री इंफ्रा एस्टेब्लिश करने के लिए, समझिए एक स्लो बनाने के लिए, सिलोज बनाने के लिए या एक गोडाउन, रूरल गोडाउन बनाने के लिए 2 करोड़ तक का फंड बैंक से ले रहे हैं तो उस पर इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा 3% का, और ये इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा 7 साल तक, जिसमें 2 साल का मॉरेटोरियम पीरियड भी शामिल है मैक्सिमम। ओके, 7 इयर्स तक 3% का इस पर इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा।
जहाँ तक क्रेडिट गारंटी का सवाल है, चूँकि एमएसएमई में आएगा इसलिए दो करोड़ तक की सीजीटीएमएसई की गारंटी मिलेगी। बैंकों को रिफाइनेंस चाहिए तो नाबार्ड से रिफाइनेंस मिल जाएगा। हाँ, एक बात ध्यान रखें, इसमें सेक्टर स्पेसिफिक फोकस रखा गया है। 24% जो फंड्स है वो एस सी एस टी को जाना है, S C S T entrepreneurs को जाना है, 16% शेड्यूल कास्ट के लिए और 8% शेड्यूल ट्राइब्स के लिए इसमें गवर्नमेंट ने स्पेसिफिक किया है कि ये सेक्टर स्पेसिफिक होना चाहिए। ओके, अब समझते हैं कि नंबर ऑफ प्रोजेक्ट कितने लगा सकते हैं, पर एंटिटी क्या एलिजिबिलिटी है। Under the scheme interest subvention for a loan up to rupees two crore in one location is eligible under the scheme. दो करोड़ तक के लोन पे इसमें इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा। Multiple project in one location are also eligible with the overall cap of two crore. देखिए, इंटरेस्ट सबवेंशन दो करोड़ तक के लोन पे मिलेगा, उससे ज्यादा पे नहीं मिलेगा। In case one eligible entity puts up project in different location, then all such project will be eligible under the scheme for loan up to two crore. दो करोड़ तक का लोन अगर एक ही एंटिटी अलग-अलग लोकेशन से प्रोजेक्ट लगाती है तो उसके लिए भी एलिजिबल होंगे। ओके, परंतु यहाँ कैप डाला है। However, a private sector entity such as farmer, agri entrepreneur, startups, there will be a limit of maximum of 25 such project. अगर प्राइवेट एंटिटी इस तरह का कोई प्रोजेक्ट लगाती है तो उसके लिए मैक्सिमम 25 प्रोजेक्ट तक के लिए इसमें एक लिमिट होगी, उससे ज़्यादा वो नहीं लगा सकते हैं या उनको जो इंटरेस्ट सबवेंशन का फायदा मिलता है वो उसको नहीं मिलेगा। ओके, क्लियर है? तो ये हमारा एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के बारे में था। गवर्नमेंट ने एक लाख करोड़ का फंड दिया है, कैसे कैसे पैसा दिया है, क्या पर्पज है उसके पीछे, कितना लोन मिलेगा, कितना मार्जिन देना है, क्वांटम ऑफ लोन क्या है, सिक्योरिटी क्या लेंगे, रिपेमेंट कैसे करना है, इंटरेस्ट रेट क्या होगा, इंटरेस्ट सबवेंशन कितना मिलेगा, क्रेडिट गारंटी कौन देगा, रिफाइनेंस मिलेगा या नहीं, सेक्टर स्पेसिफिक कुछ टारगेट हैं तो, और नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स के लिए क्या लिमिट है, ये सारा हम एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड में हमने डिस्कस करने की कोशिश की है। मैं उम्मीद करूँगा कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह के Capsule Video आपके लिए काफी फायदेमंद रहेंगे। Thank you very much friends for watching this video.